Hello friends, IAS PCS study के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आपको जून मंथ की इकोनॉमी वाली क्लास में आज कराने जा रहा हूँ, जिसमें मैं आपको पाँच से छः आर्टिकल्स कराऊंगा। तो इसमें हम लोग बड़े वाले आर्टिकल्स को बहुत ही विस्तार से समझेंगे और एक एक चीज़ को हम लोग यहाँ पे एनालिसिस करेंगे जो कुछ दिया रहेगा। पहला आर्टिकल है कि प्राथमिकता प्राप्त जो क्षेत्रक है उसको उधार संबंधी जो मानदंड है उसमें संशोधन हुआ है। कहने का मतलब है revise priority sector lending norms हैं, यानी कि जो प्रायोरिटी सेक्टर यानी जिसमें प्राथमिकता देकर के बैंकों को द्वारा कर्ज दिया जाता है जिन सेक्टर में, उसमें कुछ मानदंडों में संशोधन किया गया है। किसने किया है? तो आरबीआई ने किया है। चलिए शुरुआत करते हैं। सुर्खियों में क्यों रहा कि रिजर्व बैंक ने, भारतीय रिजर्व बैंक ने पीएसएल यानी प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग संबंधी जो दिशा निर्देश थे उसमें संशोधन किया। इसका उद्देश्य एकमात्र था कि उन जिलों में जो छोटे-छोटे ऋण दिए जाते हैं कम राशि वाले, उनको बढ़ावा देना है। जहां आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो गई है वहां को एवरेज जो ऋण मिलता है कम मिलता है, तो ऐसे लोग, ऐसे सेक्टर में, ऐसे जिलों में वहाँ पे ऋण की जो है उसको विस्तार किया जाए, इसीलिए जो है इसमें दिशा निर्देशों में संशोधन किया गया है। तो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग होता क्या है पहले इसको समझते हैं, फिर इसके बाद हम लोग इसकी आवश्यकता क्यों होती है तो तमाम चीज़ों को हम लोग समझेंगे। तो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग होता यह है कि उन सेक्टर से जहाँ पे सरकार और आरबीआई क्या करती है, देश के विकास के लिए इम्पोर्टेंट मानती है। जो आरबीआई या देश जो सरकार होती है वो चाहती है कि इन सेक्टर को ऋण का वितरण किया जाए ताकि ये लोग जो है अपने ग्रोथ को बढ़ा सकें, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को रन कर सकें, और ऐसे सेक्टर्स को सरकार जो है देश के अर्थव्यवस्था के लिए उपयोगी मानती है। तो बैंकों को ऋण देने के मामले में, कर्ज देने के मामले में अन्य क्षेत्रों की तुलना में इनको प्राथमिकता दी जानी जरूरी होती है, और ऐसे में इसी के लिए प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का कॉन्सेप्ट जो है वो आया था, जिसको ऑफिशियली नाइनटीन सेवेंटी टू में इसको जो है औपचारिक रूप दिया गया था। ठीक है, तो अब उसका उद्देश्य ये कि जो समाज के कमज़ोर वर्ग हैं, अल्प विकसित जो सेक्टर्स हैं, उसमें कर्ज की उपलब्धता को सुनिश्चित करना है। और होता क्या है कि बैंक जो उनका एक हिस्सा, उसका बैंक का जो टोटल कर्ज देता है उसका एक हिस्सा क्या करेगा, उन्हीं क्षेत्रों और जो सब सेक्टर्स है उनको देगा जो अर्थव्यवस्था के लिए इंपॉर्टेंट्स हैं। ऐसे सेक्टर के लिए जो ऋण की उपलब्धता होती है उसको आसान बनाया जाता है, और साथ ही साथ जो है ऋण के लिए पात्र होते हुए भी जो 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 इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म के थ्रू या इंस्टीट्यूशन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के थ्रू जो है नहीं ले पाते थे कर्ज, उनको वहाँ पे कर्ज देना आसान हो गया, जिससे साहूकार वगैरह की जो कर्ज लेते थे लोग बड़े ज़्यादा ब्याज पे, वहाँ पे कमी आई। ठीक है, तो इसके लिए अलग अलग समितियाँ बनी थी। पहली जो दो तीन समि, दो दो तीन समितियाँ, उसको ध्यान देना। गाडगिल समिति बनी थी 1969 में, इसका उसने जो है एरिया अप्रोच अपनाने की सिफारिश की थी और इसी के आधार पर लीड बैंक योजना प्रारंभ की गई थी। यूपीएससी का एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का स्टेटमेंट है लीड बैंक योजना। ठीक है, तो ध्यान देना आप लोग इसको। तो और इसके बाद घोष समिति आई थी 1982 में, इसने प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र की श्रेणियों में संशोधन किया था।
तो होता क्या है कि प्राथमिकता प्राप्त संशोधन के तहत बहुत सारी श्रेणियाँ होती हैं, जैसे कृषि श्रेणी है, एमएसएमई है, निर्यात संबंधी शिक्षा, आवास, सामाजिक संरचना, नवीकरणीय ऊर्जा और अन्य में, ठीक है। इसके सरी जो कमजोर श्रेणी होते हैं उनके अधिक कुछ अन्य छोटे-छोटे मतलब सेक्शन होते हैं, जैसे कि कृषि में लघु और सीमांत किसान हो गया, या उसके साथ जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत जो कमजोर वर्ग होते हैं इसमें कृषि और लघु सीमांत हो गया, फिर ऋणी किसान हो गए, फिर इसके बाद कामगार हो गया, ग्रामीण कुटीर भी उद्योग की महिलाएं हो गई, इसमें दिव्यांगजन भी आते हैं। साथ साथ देखें तो एस सी एस टी के द्वारा भी जो होते हैं और सेल्फ हेल्प ग्रुप भी होते हैं। तो इसमें अनेक जो सेक्टर बनाए गए हैं, तो विभिन्न सेक्टर के लिए जो है ये क्या होता है कि जो बैंकों के, अब इसमें आप देखो तो इसके लक्ष्य क्या बनाए गए हैं कि जो घरेलू वाणिज्यिक बैंक हैं या बीस से अधिक शाखाओं वाले बैंक हैं उनके लिए प्रायोरिटी सेक्टर क्या होगा, कितना देना है, फिर कृषि सेक्टर में कितना देना है, इतना आपको इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें, मतलब आपको ध्यान देना है इसमें कि क्षेत्रीय जो ग्रामीण बैंक होता है वो अपने पचहत्तर परसेंट से अधिक जो हिस्सा होता है वो अपने ऋण का वो किसको देते हैं, प्रायोरिटी सेक्टर को देते हैं। और लघु finance, स्मॉल finance बैंक भी सेवेंटी फाइव परसेंट से अधिक जो होते हैं वो जो है प्रायोरिटी सेक्टर को देते हैं, ठीक है। अभी ध्यान देना जो पीएसएल संबंधी जो दिशा निर्देश होते हैं वो शहरी सहकारी बैंकों पर भी लागू होते हैं। स्टेटमेंट देकर ये पूछ सकता है सीधे सीधे कि जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग की जो प्राथमिक जो दिशा निर्देश होते हैं क्या वो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पे होते हैं, तो आपको उसको टिक करना सही अगर होगा तो, अगर उसमें नहीं दिया रहेगा तो मतलब गलत कर देना, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है कि इसमें शहरी सहकारी बैंकों पे ये सारी चीज़ें लागू होती हैं। तो अब, अब ये इसी में संशोधन किया गया, इसी में जो है मानदंड में संशोधन किया गया। तो आवश्यकता क्यों थी? तो आवश्यकता इसलिए थी कि जो ऋण वितरण है उसके, उसके मामले में जो रीजनल जो आ, क्या बोलते हैं ना कि असमानताएं हैं उसको दूर करना जरूरी है। ऋण प्रवाह की कमी करना, कमी जो है उसको दूर कर रहा है एमएसएमई सेक्टर में, और विनिर्माण उद्योग और अन्य वस्तुओं को उत्पादन में बढ़ावा देने के लिए भी जो यहाँ पे इनके जो है ऋणों में ऋण की जो वितरण है उसमें हमें मानदंडों में संशोधन करना अनिवार्य हो गया था। तो किया क्या गया, तो इंसेंटिव फ्रेमवर्क, यानी कि इसके तहत जो कम ऋण प्राप्त करने वाले जिले हैं उनके लिए दो हज़ार पच्चीस में लागू होने वाले इंसेंटिव फ्रेमवर्क की स्थापना की जाएगी। जिन जिलों में देखें तो ऋण वितरण वितरण कम है वहाँ पे, मतलब नौ हज़ार रुपये से कम है प्रति व्यक्ति, तो वहाँ पे क्या हुआ कि जो नए ऋणों के लिए बैंकों को अधिकांश अधिक भारांश दिया जाएगा। डिस इंसेंटिव फ्रेमवर्क, यानी पहले से जहाँ से ऋण अधिक हो चुका है उनको कम भारांश दिया जाएगा। अन्य सेक्टर में देखें तो अन्य जिलों में तो कम ऋण प्राप्त करने वाले कुछ जिले होंगे या उच्च ऋण प्राप्त करने वाले जिले होंगे, उनको छोड़कर सभी जिलों में हंड्रेड परसेंट की जो जो मौजूदा भारांश है वो जारी रहेगी। एमएसएमई को दिए गए सभी बैंक जो ऋण होंगे वो पीएसएल सेक्टर में आएंगे, यानी कि पीएसएल श्रेणी में आएंगे, पब्लिक प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में आएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे इसी में आरबीआई ने संशोधन किया। अब आती है कि प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग की जो ये अप्रोच अपनाई गई उससे उसका भारतीय अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा। तो वित्तीय समावेशन, इसमें आप देखो तो इसने वित्तीय समावेशन को सुनिश्चित करने में बैंकिंग सुविधाओं से जो लघु सीमांत किसान थे, महिलाएं थी, कमज़ोर वर्ग थी, जो कम्युनिटीज़ थे, उनको जो है जोड़ने में इसने सफलता पाई है। कृषि का इसने समर्थन किया है। इसने जो अन्य नीतियों के साथ साथ देखें तो कमर्शियल बैंकों हेतु जो पीएसएल सेक्टर था उसके दिशा निर्देशों के कारण क्या हुआ कि कृषि सेक्टर को अनिवार्य रूप से अठारह परसेंट देने का प्रावधान इसके कारण क्या हुआ कि कृषि का समर्थन हुआ और कृषि सेक्टर में जो है ये ऋणों का वितरण से किसानों को संबल मिला और उन्होंने जो है इसका इस्तेमाल भी अपने प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए अपने जो है आ, आ, कृषि सेक्टर में अन्य चीज़ों की इक्विपमेंट की खरीद के लिए इस्तेमाल किया। एमएसएमई को यहाँ से बढ़ावा मिला। एमएसएमई को जो है इसी प्रायोरिटी सेक्टर के स्कीम से जो है बढ़ावा मिला है और ये ऋण प्राप्त करना आसान हो गया, इससे रोजगार भी मिले हैं और स्थानीय अर्थव्यवस्थाओं को संबल भी मिला है, बढ़ावा भी मिला है। आय वृद्धि हुई है। आंध्रा में एक केस स्टडी में बात आई थी कि लाभार्थियों की आय में वृद्धि हुई है। इससे जुड़ी हुई कुछ समस्याएं भी हैं, जैसे एनपीए। हालांकि होता क्या है कि प्रायोरिटी सेक्टर में जो बकाया ऋण होता है उसकी वजह से बैंकों पे काफ़ी नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। एनपीए को जो है अधिक बढ़ा है, लागत में वृद्धि हुई है। इसको शर्तों का पालन करने से बैंकों की जो प्रशासनिक और लेन देन लागत है उसमें वृद्धि हुई है। पीएसएल से जुड़ी अन्य समस्याएं हैं कि बैंकों की जो प्रॉफिट है वो कम हुई है और बैंकों के कामकाज में सरकारी हस्तक्षेप बढ़ा है, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट है ये चीज़, ठीक है। अब आगे की राह होनी क्या चाहिए, तो जो माइक्रो finance इंस्टीट्यूशंस हैं उसको मजबूत करना है। लघु स्मॉल finance बैंक खोलने के लिए हमें जो है वो प्रोत्साहित करना चाहिए। लास्ट माइल कनेक्टिविटी के व्यवसाय मॉडल के साथ ही जो है अगर चाहें तो इन स्मॉल finance बैंक और जो माइक्रो finance इंस्टीट्यूशंस की स्थापना हम लोग कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। किसानों को ऋण की मंजूरी के लिए देखें तो मोबाइल बैंकिंग ऐप्स के बारे में जागरूक करना चाहिए और बैंकों की जो ऋण वितरण की जो लागत होती है ना, इससे इससे बेहद कम होगी। और ध्यान देना है कि जो ये पूरा विशेष रूप से ग्रामीण और दूर दराज क्षेत्रों में देखें तो प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग जो जो ऋण होता है उसके वितरण में दक्षता और अन्य जो है पारदर्शिता भी जो है वो चीज़ें हैं वो देखने में आएंगी और उसकी वृद्धि भी होगी। इसके साथ ही अगर देखें तो मजबूत ऋण अवसंरचना और जोखिम मूल्यांकन टूल बनाने से क्या हुआ कि जो ऋण चुकाने की क्षमता है या कैपेसिटी है या वो एनपीए में जा रहा है कि नहीं जा रहा है, इन सभी चीज़ों को ध्यान देने से जो है एनपीए में कमी आएगी और इसके लिए मैकेनिज्म टूल को जो है बनाना चाहिए। अभी आपको मैं जब टेलीग्राम आप ज्वाइन किए होंगे तो टेलीग्राम पे मैं आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है या व्हाट्सएप चैनल जो है उस पर मैं बहुत सारे आर्टिकल शेयर करता रहता हूँ। तो सरकार ने अभी इसी में ऐड कर लेना यूएलआई शुरू करने वाली है, यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस। यहाँ पे जैसे आप यूपीआई इस्तेमाल करते हो तो यूपीआई पे क्या होता है, एक क्लिक पे आप भुगतान कर लेते हो। ठीक इसी प्रकार से यूएलआई के थ्रू जो होगा आप एक क्लिक पे जो है वो जो सारे डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट करोगे तो आपको ऋण वितरण का भी जो है सारी चीज़ें सरकार एक क्लिक पर देने वाली है। तो ये यूएलआई जो है बहुत ही आ, मतलब नेक्स्ट मंथ की मैगजीन में शायद अगस्त में आ जाएगी। बहुत ही जो है ये भयानक तरीके से देखें तो ये ऋण वितरण सेक्टर में बदलाव लाने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल आता है फिन इन्फ्लुएंसर।
सुर्खियों में क्यों रहा है कि सेबी ने सेबी ने अपंजीकृत जो फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर हैं या फिन इन्फ्लुएंसर हैं उनके लिए बेसिक नियम, आधारभूत नियम को निर्धारित किया है। और इन नियमों में जो रेगुलेटेड इंस्टीट्यूशंस हैं उसको बिना पंजीकरण वाले जो फिन इन्फ्लुएंसर हैं उसके साथ काम करने को बैन कर दिया गया है। आपको मैं फिन इन्फ्लुएंसर के बारे में जानना है ना थोड़ा सा, तो चीज़ों को आप देखना है। अगर आप यूट्यूब खोलोगे या फिर यूट्यूब खोलोगे या फेसबुक खोलो, इंस्टा खोलो, कहीं भी आप जाओ, उसमें बहुत सारे ऐसे ज्ञानी बाबा लोग आएंगे जो बड़े-बड़े, अ, मतलब इन्फ्लुएंसर्स हैं, और वे आएंगे और आपको क्या सलाह देते हैं, आप ध्यान देना। आप सब लोग इस, इस चीज़ को गुजरते होगे, देखते होगे, साथ आएंगे किसी एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताएंगे, कहेंगे ट्रेडिंग ऐप है ये और इसमें आप लोग इसमें पचास रुपये डालिए, सौ रुपये डालिए या दो सौ रुपये इन्वेस्ट करिए और आप में देखते रहिए ऐसे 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 जाएगा, ये ऊपर जाएगा, यहाँ पे आप तुरंत जाइएगा, money को विड्रॉ कर लीजिएगा। ये कोई तरीका होता है? ये क्या करते हैं, गुमराह करते हैं, सीधे सीधे बता दूं तो ये गुमराह करते हैं, यही ये काम कर रहे थे, इसी पर रोक लगानी थी, ठीक है। तो ये ट्रेडिंग को जो ऐसे ऐसे करके देखते हैं कि ऊपर आता है रोक लेना, ये ट्रेडिंग नहीं होता है भाई। तो <laughs> इसी के लिए जो है सेबी ने इस पर जो है रोक लगाई है। और बहुत सारे अगर मैं नाम ले लूँ तो जो भी इन्फ्लुएंसर्स आप जानते होंगे, आपका पसंदीदा होगा जो, जैसे कि अगर मैं एग्जांपल के तौर पे दे दूँ, कैरी मिनाटी से लेकर वहाँ से आप एलविश यादव से लेकर के वो मनहान है, कोई पता नहीं क्या क्या, बहुत सारे लोग हैं यार। कोई ऐसा उससे ये लोग करते क्या थे कि जो छोटे छोटे ऐप्स होते हैं, जो ऐसे ऐप्स बनते हैं जो भ्रामक जानकारियाँ देते हैं, उनके साथ कोलैबोरेशन कर लेते हैं, सट्टा ऐप जिसको बोलते हैं, और वो पैसे के बदौलत जो है सब सारी चीज़ें जो है लोगों को भरमाते हैं। अब फिन इन्फ्लुएंसर के लिए यहाँ पे बेसिक नियम आधारित कर दिए गए हैं। इसे भी ने किया है कि आपको करना क्या है कि बिना पंजीकरण वाले फिन इन्फ्लुएंसर के साथ आपको काम नहीं करना है, जो रेगुलेटेड इंस्टीट्यूशंस को। सेबी ने जो बार बार ट्रेड करने वाले जो शेयर हैं उसकी डिलिस्टिंग के लिए एक निश्चित मूल्य प्रक्रिया शुरू करने का निर्णय लिया है, ठीक है, और डिलिस्टिंग का फ्रेमवर्क भी जारी किया है, ठीक है। और साथ साथ ये भी देखा गया है कि जो गैर विनियमित फिन इन्फ्लुएंसर्स हैं उनके द्वारा भ्रामक ट्रेडिंग की सलाह की जो आशंकाएं हैं ऐसे जो बढ़ रही हैं, उसी समय ये कदम सेबी ने उठाया, तो बहुत ही अच्छा कदम है। अब फिर इन्फ्लुएंसर के बारे में जानते हैं कि ऐसा व्यक्ति होता है जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो इन्वेस्टर्स होंगे उसको वित्तीय निवेशों के बारे में, आमतौर पर स्टॉक मार्केटिंग की ट्रेडिंग के बारे में, म्यूचुअल फंड्स के बारे में, बीमा प्रोडक्ट्स के बारे में निवेश की जानकारी और सलाह दोनों देता है, ठीक है। तो आय के स्रोत क्या होते हैं, व्यूज़ के आधार पे पैसिव इनकम, कोलैबोरेशन कर लेते हैं या साठगांठ कर लेते हैं, किसी वीडियो का विवरण में लिंक देते हैं, तो इस प्रकार पे रोक लगाई गई है। अब इस आती है कि इन्फ्लुएंसर की संख्या में बढ़ोतरी क्यों हुई है, फिन इन्फ्लुएंसर की वित्तीय साक्षरता का अभाव है। अगर आप देखो तो एक रिपोर्ट है national centre for financial education 2019 की, उसमें बताया गया कि भारत में जो फाइनेंशियल जो लिटरेसी है मात्र 27% है, यानी कि आप समझो कितना कम है, 27%, ठीक है। तो 73% जो जनसंख्या है वो फाइनेंशियली जो है लिटरेसी उसमें है ही नहीं कि कैसे चीज़ें क्या होती हैं, ठीक है। तो ऐसे में होता क्या है कि जो इन्फ्लुएंसर होते हैं वो निवेश के बारे में कई विषयों में जागरूक करते हैं, और बताते भी। कई बार कई बार आप देखे होंगे यूट्यूब वगैरह पे पॉडकास्ट आता है, बहुत सारे जो होंगे वो ज्ञानी बाबा बन के बैठते रहते हैं और वो लोग जानकारी देते रहते हैं, ठीक है। खुदरा इन्वेस्ट में इन्वेस्ट में वृद्धि होती है। कई बार होता क्या है कि रिटेल इन्वेस्ट इन्वेस्टर्स की जो हिस्सेदारी में बढ़ोतरी हुई है, तो ऐसे में क्या हुआ कि इनकी जानकारियों की मांग में वृद्धि हुई है। नए निवेशकों की संख्या में तेजी से वृद्धि हुई है कोविड नाइन्टीन के बाद में, और तकनीकी प्रगति हुआ है, ठीक है। तो इसके सोशल मीडिया का प्लान है, आप देखो सोशल मीडिया जो है वो इसका एल्गोरिथम ऐसा है कि सबके साथ वो पहुंच होती है। और सबसे बड़ी बात है कि डेटा भी सस्ता हुआ और इस जो स्मार्टफोन्स बढ़े हैं, तो ऐसे में लोगों के पास जानकारियाँ पहुँची हैं, तो कहीं ना कहीं जो ट्रे जो अगर आप देखो तो ये जो ट्रेडिंग की और वित्तीय जो होता है ना कि जो कदम उठाने की जो लोगों की में कैपेसिटी थी वो वो बढ़ी है। तो इससे हुआ क्या है कि इन्फ्लुएंस फिर इन्फ्लुएंसर की संख्या में भी बढ़ोतरी हुई है। ये एक बड़ा ही मतलब होता है ना कि अट्रैक्टिव फील हो जाता है एक तरह से। तो इससे समस्याएं क्या पैदा हो रही हैं, तो एक विनियमन का अभाव है। पहली बात कि इनका विनियमन में दायरा न आने से होता क्या है कि इनकी क्या विशेषज्ञता है, इनकी योग्यता क्या है, ये कितना सलाह जो मतलब अच्छे से दे रहे हैं, इनका आकलन करना है या गलत सलाह दे रहे हैं, सही सलाह दे रहे हैं। होता क्या है कि इस पर यह जवाबदेही तय करना काफ़ी मुश्किल होता है। बाजार में हेरफेर, कई बार होता क्या है कि जो कंपनियां अपने जो मार्केट में या कई बार अपने लाभ के लिए कहती क्या है कि शेयरों के प्राइस में हेरफेर करके ले करके फिर इन्फ्लुएंसर को भुगतान कर देती हैं। और एग्जाम्पल भी इसके बहुत सारे हैं। हाई इन्वेस्ट वाले जो निवेश होते हैं, फिर इन्फ्लुएंसर क्या करते हैं, उच्च जोखिम वाले निवेशों को अक्सर प्रमोट करते हैं। अब होता क्या है कि जोखिम बताते नहीं हैं, बल्कि जो है हाई रिटर्न की बात करते हैं। लोग अट्रैक्ट होकर के हाई रिटर्न की लालच में जो है वहाँ इन्वेस्ट करेंगे और उनका जो है इन्वेस्टमेंट जो है वो जोखिम में हो जाता है। सलाह की विश्वसनीयता पर भी सवाल होता है कई बार, ठीक है। सामाजिक प्रभाव भी होता है। अब इन्फ्लुएंसर क्या करेंगे, अपने फैंस के बीच में भरोसा करने के लिए जो सोशल जो आपका कैपिटल है और जो संचार कौशल उसका लाभ उठा लेते हैं और छोटे छोटे निवेशक जो इसमें इन्वेस्ट कर देते हैं, दिक्कत होती है। अनैतिक गतिविधियों की आशंका भी होती है कई बार। इससे बताया था मैंने आपको, कई बार समझा था कि इनसाइडर ट्रेडिंग, बाजार में हेरफेर और ये शेयरों के जो बाजार में डिमांड्स में भी कई बार ये बढ़ावा देते हैं। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। कुछ नैतिक मुद्दे भी हैं। एथिक्स में अगर चीज़ें आएंगी तो आपको नैतिक मुद्दे जैसे व्यवहारिक अर्थशास्त्र, फिर इन्फ्लुएंसर क्या करेंगे, मनोवैज्ञानिक पूर्वाग्रह जैसे कि सामाजिक व्यवहार हो गया या पुष्टि के पूर्वाग्रह हो गया, सामाजिक प्रमाण हो गया, इसका फ़ायदा उठा लेते हैं। पारदर्शिता और जवाबदेही, कई बार फिर इन्फ्लुएंसर क्या करते हैं, निजी लाभ के लिए गलत या भ्रामक जानकारी देते हैं, तो ये भी दिक्कत होता है। विश्वसनीयता और प्रामाणिकता, कुछ इन्फ्लुएंसर फिर इन्फ्लुएंसर क्या करेंगे, कुछ को स्वयं को विश्वसनीय दिखाने के लिए फर्जी लाभ हानि का डिटेल दे देते हैं। जैसे आप जो बताया ना कि जो आप ट्रेडिंग का सलाह देते हैं जो ऐप्स पे, उनको आप देखना तुरंत बताएंगे देखो यार मैंने पाँच सौ रुपये लगाए थे, मुझे दस हज़ार रुपये मिले, और वो फर्जी बिल दिखा देंगे और वो वास्तविकता में होता नहीं है। तो वही चीज़ें बता रहा है यहाँ पे। तो इसके लिए जो है विनियामकी कार्रवाई क्या है, सेबी की सलाहकार विनियमन 2013 है, जो फी जो ऐसा फ्रेमवर्क है जो फीस के बदले वित्तीय सलाह देते हैं, तो एक फ्रेमवर्क है। सेबी परामर्श पात्र है, जो करता क्या है कि जो अपने यहाँ पंजीकृत जो इंटरमीडिएट इंस्टीट्यूशंस हैं या रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको अपंजीकृत फिन इन्फ्लुएंसर के साथ संबंधों को स्थापित करने को बैन किया गया। इसमें भारतीय विज्ञापन मानक परिषद है, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। इसकी इस, इसने जो है इन्फ्लुएंसर्स के लिए सेबी के साथ पंजीकरण कराना अनिवार्य हो गया है। और ये देखें तो अगर आपको देखा तो यूट्यूब में भी आप देखे देखते होगे तो अब तो जो भी कंटेंट को प्रमोट करते हो या आप या प्रमोशन करते हो या किसी का प्रचार करते हो तो एडवर्टाइजमेंट करते हो तो वहाँ पे आपको जो है वहाँ पे अपना वो होता है ना कि उसको डिस्क डिस्क्लेमर देना अनिवार्य हो जाता है कि ये जो है वो प्रमोशन वाली चीज़ें हैं या एडवर्टाइजमेंट वाली चीज़ें हैं। ठीक है, तो आगे की राह क्या है, तो ऐसे में देखना ये चाहिए कि जो फिन इन्फ्लुएंसर हैं या निवेश की सलाह देने वाले लोग हैं उनके लिए टर्म्स की और उसकी परिभाषा स्पष्ट होनी चाहिए। कोई भी गतिविधियों की न्यायिक और विनियामकीय स्तर पर जांच कर सकें। सभी जो माध्यम हैं जैसे TV, print, social media, digital, अनेक प्रकार के जिस जहां से पहुंच हो सकती है उसका वहां पे रेगुलेशंस होना चाहिए। वित्तीय सलाहकारों के पंजीकरण की प्रक्रिया में सुधार भी होना चाहिए। ठीक है, पारदर्शिता और डेटा आधारित जो है कम्युनिकेशन होना चाहिए, जिससे क्या हो कि जो वित्तीय जानकारी दी जा रही हो वो क्या हो, ट्रू हो, सच्ची हो, वो संतुलित हो और डेटा बेस्ड हो, ताकि जो है उसका एनालिसिस किया जा सके। एक बेहतर शिकायत निवारण तंत्र होना चाहिए, जिससे क्या हो कि अगर कोई कोई भी ऐसा तंत्र जो निवेशकों की गलत सलाह दे रहा हो उसकी मतलब रिपोर्टिंग कर तो उसकी रिपोर्टिंग कर सके, क्षतिपूर्ति प्राप्त करने में उसकी सहायता कर सके। इन्वेस्टर्स के एजुकेशंस को जो है वो बेहतरीन तरीके से मूल्यांकन करने के लिए डिजिटल माध्यम से देने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल से लैस करना चाहिए और लोगों को भी जागरूक करना चाहिए। देखें तो स्व विनियामक संगठन को भी, औद्योगिक संगठनों को एक स्व विनियमन प्रोटोकॉल अपनाना चाहिए और प्रदर्शन सत्यापन एजेंसी थर्ड पार्टी के रूप में इसका गठन किया जा सकता है, जो क्या करे कि जो वित्तीय इकोसिस्टम है उसमें लोगों की विश्वसनीयता और बढ़ावा विश्वसनीयता और भरोसा को बढ़ावा देने के लिए उन रिपोर्टों का सत्यापन करे। तो एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो विश्व में कुछ ऐसे उदाहरण दिए गए हैं केस स्टडी के तौर पे आप देख सकते हो। ऑस्ट्रेलिया में देखें तो बिना लाइसेंस के अगर आप वित्तीय सलाह देते हैं तो अब पाँच साल की जेल है, बहुत अच्छा किया उसने। यूरोप में देखें तो वहाँ पे निवेश सिफारिशें क्या हैं, कैसे की उसको मतलब उसको सोशल मीडिया पर पोस्ट की जाए, क्या चीज़ें करनी चाहिए उसके बारे में उसको डिफाइन कर दिया गया, उल्लंघन करने पे दंड है। न्यूजीलैंड में देखें तो कोड ऑफ बिहेवियर दी गई है। सिंगापुर, चाइना में भी जो इसके लिए दिशा निर्देश हैं। तो यहाँ पे चीज़ें तो ठीक है, भारत में नहीं है, इसके लिए इसको यहाँ पे कार्य करना चाहिए। ठीक है, अब आता है विश्व में कार्यबल संबंधी कमियों से निपटना, bridging the global workforce gap. हाल ही में ओआरएफ ने, ओआरएफ क्या है, एक जो थिंक टैंक है, ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, यही जो है विदेश मंत्रालय के साथ मिलकर के रायसीना डायलॉग का आयोजन करता है हर साल, जिसमें देश के प्रमुख जो राष्ट्राध्यक्षों के जो लोग होते हैं, जो थिंक टैंक्स होती हैं, बड़े जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं, वो आते हैं और विभिन्न देशों के विभिन्न जो लोग आते हैं वो अपने मिल करके साथ बैठकर डिस्कस करते हैं देश के जो दुनिया की विभिन्न मुद्दों पे। और इस रायसीना डायलॉग उसी संस्था ने, ओआरएफ, शायद ये रिलायंस का संस्था है ये, इसने एक रिपोर्ट जारी किया, इंडिया एम्प्लॉयमेंट आउटलुक 2030 रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में बताया गया कि अगले दशक में जो वृद्धिशील, वृद्धिशील वैश्विक कार्यबल होगा उसका जो लगभग अगर आप देखें तो पूरा जो पूरे दुनिया में परसेंटेज देखें तो 24% भारत से होगा। यानी जितना कामकाजी वर्ग है पूरी दुनिया में उसमें 24% भारत से होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो वैश्विक श्रम बाजार की स्थिति देखें तो कामकाजी उम्र की जनसंख्या में कमी आ रही है। कई सारे जो हाई इनकम वाले देश हैं वहाँ पे जन्म दर में गिरावट आई है, तो जनसांख्यिकी बदलाव देखा जा रहा है, आबादी बूढ़ी हो रही है, वृद्ध होती आबादी। कई जो हाई इनकम वाले देश हैं वहाँ पे देखें तो मतलब बुजुर्ग आबादियों की जो है वो आ, संख्या बढ़ रही है। तो बुजुर्ग पीढ़ी की आर्थिक और स्वास्थ्य की सहायता के लिए देखें तो कामकाजी व्यक्तियों को पेंशन, स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं में जो है योजनाओं में अंशदान देना आवश्यक होता है, ठीक है। वैश्वीकृत रोजगार की देखें तो डिजिटल सिस्टम के उपयोग में वृद्धि हो रही है। आमतौर पर देखें तो लोग दूर दूर रह करके टीम वर्क के रूप में काम कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप देखो तो ये क्या हो रहा है कि एक टैलेंटेड वैल्यू चेन को वैश्विक तौर पर स्वीकार किया जा रहा है। अगर आप देखो तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में बदलाव आ रहा है, जियोपॉलिटिकल जो स्थितियां हैं, व्यापार प्रतिबंध हैं, फ्रेंड शोरिंग, फ्रेंड शोरिंग एक टर्म है, यहाँ पे ऐसे टर्म्स को यूपीएससी टारगेट करता है। फ्रेंड शोरिंग होता क्या है कि एक उभरती हुई, अभी उभर रहा है चीज़ें, वैश्विक तौर पे एक रणनीति है, आर्थिक रणनीति, ऐसा प्रोसेस है जिसमें कंपनियां अपनी जो सप्लाई जो चेन होता है ना उन देशों में ट्रांसफ़र कर देती है जहाँ पे आर्थिक और राजनीतिक रूप से उनके सहयोगी होते हैं। जैसे मान लो भारत में चाइना की एक कंपनी है, चाइना नहीं ले लो आप, यूएसए की कंपनी है, यूएसए की, और वहाँ पे उसको जो है अच्छे तौर पे कामकाजी वर्ग नहीं मिल पा रहा है या चीज़ें दिक्कत आ रही हैं, करेंगे क्या कि वो इंडिया में ट्रांसफ़र कर देगी जहाँ उस वहाँ पे उसको पॉलिटिकली सपोर्ट मिले और वहाँ पे आर्थिक रूप से उसको कार्यबल भी मिल पाए, सप्लाई चेन भी, मार्केट भी मिल पाएगा। तो यही होता है फ्रेंड शोरिंग, ठीक है। तो फ्रेंड शोरिंग की वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में उतार चढ़ाव देखे जा रहे हैं। तो इसने क्या किया है, जॉब मार्केट को और उससे जुड़े पारिश्रमिक है उसमें बदलाव भी किया है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अब आप देखो तो भारत में जनसांख्यिकी लाभ है, कामकाजी वर्ग की जनसंख्या भारत में जो है 1.4 बिलियन से अधिक है और 27% से अधिक लोग 15 से 24 आयु वर्ग के हैं। तो ऐसे में क्या हो रहा है कि जो वर्क फोर्स सरप्लस है वो देश दुनिया में लोगों की जो डिमांड और सप्लाई है उसके बीच में गैप को पाट सकता है। कौशल में कमी की समस्या को दूर करना, भारत का जो कौशल विकास निगम है एनएसडीसी, इसकी ग्लोबल स्किल गैप स्टडी से पता चला कि दुनिया भर के अलग अलग सेक्टर में भारतीय प्रतिभाओं की मांग भी उठ रही है। दोहरा लाभ है, भारत में सरप्लस वर्कफोर्स के दो लाभ है, एक तो युवा आबादी वाला देश है, दूसरा भारत न केवल वर्कफोर्स के रूप में प्रतिस्पर्धा का लाभ मिल रहा है बल्कि जो है उसको आर्थिक अवसर का भी लाभ उठाने का जो है अवसर मिला है। पिछली सफलता उदाहरण देखें तो यहाँ पे आईटी और जो जो बिजनेस प्रोसेसिंग आउटपुट है, आउटसोर्सिंग है, बीपीओ, इसकी सेवा में निर्यात से भारत की जो सफलता मिली है तो बताया जा सकता है कि भारत किस प्रकार से अपनी जनसांख्यिकी लाभ का जो है लाभ उठा सकता है।
तो ऐसे में देखें तो श्रम गतिशीलता के प्रभाव क्या होंगे। तो वैश्विक जब श्रम गतिशील करेगा तो उसमें क्या प्रभाव हो सकते हैं, मेंस का सवाल ये बन सकता है। तो वैश्विक ग-, उत्पादकता में वृद्धि होगी, जाहिर सी बात है कि जब लेबर मोबिलिटी होगा तो भविष्य के प्रवासियों पर नियोक्ताओं से जोड़ेगी, तो इस पर क्या होगा, समानता उत्पादकता में वृद्धि होगी, गरीबी उन्मूलन होगा, अमीर देशों में जाने वाले जो श्रमिक होंगे अपनी आय में वो पाँच से पं-, छः से पंद्रह गुना वृद्धि कर सकते हैं, गरीबी काफ़ी कमी आएगी, सामाजिक कल्याण होगा, ठीक है। कार्यबल के विदेश जाने से व्यक्तियों को नहीं बल्कि प्रवासियों को भी लाभ मिलता है। रेमिटेंसेस अगर आप देखो तो 2022 में भारत को 111 बिलियन अमेरिकी डॉलर की धनराशि मिली, ठीक है। भारत के जो आपका श्रम बाजार उस पर दीर्घकालीन प्रभाव पड़ेगा, कौशल विकास पर दीर्घकालीन प्रभाव पड़ सकता है और प्रतिभा पलायन यानी ब्रेन ड्रेन की भी समस्या हो सकती है। तो स्वास्थ्य देखभाल, देखभाल सेवा और कंस्ट्रक्शन जैसे क्षेत्रों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। तो ऐसे में भारत ने जो है जनसांख्यिकी लाभ के उपयोग के लिए क्या कदम उठाए हैं, तो उसके पहले चुनौतियां देखते हैं हम लोग। चुनौतियां ये हैं कि कोविड नाइन्टीन का महामारी का प्रभाव ने श्रमिकों को बुरी तरह से प्रभावित किया है। कौशल, कम कौशल की आवश्यकता वाली नौकरियों में खासकर जो है श्रमिक अधिक तौर पर प्रभावित हुए हैं, तो कई बार वो रोजगार उनको छिन गया, वो कर्ज में डूब गए। प्रवासन विरोधी नीतियाँ और स्थानीय भावनाएं भी जो होती हैं वो कई बार प्रवासियों के लिए बाधा करती हैं। जैसे कि आप देखो तो कई बार होता क्या है कि जो खाड़ी देशों में जो है भारतीय जो काम करने वाले जो ये, ये जो वर्कर होते हैं इनको कई बार समस्याओं का सामना करना पड़ा है। अब भारत में ही आप देख लो तो ज-, जो महाराष्ट्र और गुजरात में होता है वहाँ पे मराठी और गुजराती लोगों के अलावा जो बिहार के और यूपी के जो लोग जाते हैं इनको जो है क्या होता है कि समस्याएं देखने को मिलती है और ये आ, मतलब स्थानीय सम-, स्थानीय भावनाएं उभर कर आती हैं यहाँ पे, ठीक है। प्रवासन की जटिल भावनाएं होती हैं। देशों में देखें तो कई बार आव्रजन जो प्रक्रियाएं काफ़ी जटिल हैं और प्रवासियों को आने से रोकती हैं, ठीक है। और ऑटोमेशन, एआई का जिस तरह से यूज बढ़ रहा है वहाँ पे देखें तो जो कार्य की जो नेचर है ना, कार्य की प्रकृति है, उसमें बुनियादी बदलाव हो रहा है। तो ऐसे में होता क्या है कि जब ऑटोमेशन बढ़ रहा है, एआई क्या कर रहा है कि बहुत सारे कार्यों को कार्यबलों की तुलना में अकेले कार्य करने में सक्षम है, तो ऐसे में नौकरियां जाने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हैं, वो भी स्किल्ड सेक्टर में। तो दिक्कतें हैं यहाँ पे हैं। तो भारत ने जनसांख्यिकी लाभ के उपयोग के लिए कौन-कौन से कदम उठाए हैं, तो कौशल विकास कर रहा है, कुशल कार्यबल की समस्या के निपटने के लिए स्किल इंडिया मिशन लाया गया, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना भी लाई गई, नई शिक्षा नीति में जो है व्यावसायिक कौशल और हाई जो कौशल प्रशिक्षण भी प्रदान किया गया, प्रवासन संबंधी समस्या समझौते भी हुए। तो ऐसे में आगे की राह क्या हो, तो विश्व में श्रम की मांग को समझना काफ़ी अधिक जो है आवश्यक है। सरप्लस वर्कफोर्स को जो है विकसित अर्थव्यवस्थाओं की मांगों के अनुरूप जो है व्यवस्थित कर सकते हैं। कौशल विकास को हमें ध्यान देना पड़ेगा। कार्यबल को हमें आवश्यक कौशल से लैस करने के लिए हमें क्या करना क्या पड़ेगा, कौशल विकास की जो पहल है उसमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। अगर आप देखो तो स्किल इकोसिस्टम का निर्माण कर सकते हैं, कैसे, शैक्षणिक और व्यावसायिक संस्थाओं में इन्वेस्टमेंट करके जो वैश्विक मानकों के अनुरूप हो, ऐसे में इसकी स्वीकार्यता वैश्विक स्तर पे बढ़ेगी। अंतर्राष्ट्रीय समझौते कर सकते हैं। अगर आप देखो तो जो विदेशों में कार्यबल है उसको सुविधाजनक बनाने के लिए हमें द्विपक्षीय और बहुपक्षीय समझौतों को बढ़ावा देना जरूरी है। हमें जन जागरूकता फैलाना चाहिए, लागत कम करने की बात करनी चाहिए। हमारे जो प्रवासी कार्यबल है उसके प्रवासन की लागत को कम करना चाहिए, जिससे क्या होगा कि आसानी से जो है अगर आप देखो तो भारतीय श्रम बाजार में वापस लौटने वाले कार्यबल के लिए श्रम बाजार में अपनी रोजगार सुनिश्चित हो। महिला सशक्तिकरण की बात करनी चाहिए, हमें जो है कार्यबल में देख सकते महिलाओं को शामिल करना जरूरी है। अगर आप देखो तो 2022 में कुल कार्यबल में महिलाओं की हिस्सेदारी केवल 24% थी, तो ऐसे में जो है ये चिंताजनक है। हमें महिलाओं की जो है कार्यबल में भागीदारी कम से कम 50% तक तो लाना ही चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से कार्य करके हम लोग जो वैश्विक डिमांड है उसके जो गैप और सप्लाई उसके गैप में हम फुलफिल कर सकते हैं और लाभ ले सकते हैं। अब आता है भारत का व्यापार घाटा, बहुत ही बड़ा मुद्दा रहा है। सुर्खियों में क्यों रहा? क्योंकि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा जो ऑफिशियली डाटा जारी किया गया उसमें 2023-24 में शीर्ष 10 व्यापारिक भागीदारों में से 9 के साथ हम व्यापारिक घाटा दर्ज कर चुके हैं। यानी हमारा जो व्यापार शीर्ष टॉप 10 के जो लोग हैं, जो दो देश हैं जिनसे हमारा व्यापार हो रहा है, उनमें से 9 के साथ हमारा व्यापार घाटा है। ये बहुत ही खतरनाक डेटा है, आप समझ लो। तो व्यापार घाटा तब होता है जब किसी देश का जो आयात का मूल्य है निर्यात के मूल्य से अधिक हो जाता है। अब इसे नेगेटिव ट्रेड बैलेंस भी बोलते हैं। तो भारत के जो सबसे बड़े व्यापारिक भागीदार देश कौन है? तो पहले नंबर पे आता है चाइना, दूसरे पे यूएसए, तीसरे पे यूएई, चौथा पे रसिया और पांचवा पे सऊदी अरब। अगर आप देखो तो व्यापार घाटा किससे हमारा बढ़ा है? तो रसिया, चीन, सबसे पहले चीन, फिर रसिया, फिर साउथ कोरिया और हांगकांग से हमारा व्यापार घाटा बढ़ा है, जबकि यूएई, सऊदी अरब, इंडोनेशिया, इराक के साथ हमारा कम हुआ है। अगर आप देखो तो जिनके साथ हमारा ट्रेड सरप्लस है, सबसे टॉप पे यूएसए है, दूसरा पे नीदरलैंड, तीसरा पे ब्रिटेन, चौथा पे बेल्जियम, पांचवा पे इटली। डेटा को आपको क्रम को याद रखना, प्रीलिम्स में ऐसा पूछा जा सकता है। अब जो उच्च व्यापार घाटा है उसका हमारे अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ता है? तो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है कि विदेशी मुद्रा भंडार में कमी आती है, क्योंकि हमें भुगतान करने के लिए जो है ये विदेशी मुद्रा की जरूरत पड़ती है, और घरेलू मुद्रा का जो है डिप्रिसिएशन की चिंता बनी रहती है। चालू खाता घाटा में अब वृद्धि होती है और क्रेडिट रेटिंग पे जो है वो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता ही है, तो हमारा जो उच्च ब्याज पे हमें उधार मिलता है, ठीक है। निरंतर व्यापार घाटे के कारण क्या होता है कि इसके राजनीतिक परिणाम भी आते हैं, रणनीतिक परिणाम भी आते हैं। क्रिटिकल सेक्टर के आयात के मामलों में देखा जाए तो इसमें अधिक प्रभाव पड़ता है। पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता ही है कि हमारा व्यापार घाटा जो है वो घरेलू मांग और जो आर्थिक विकास है इसके साथ साथ हम देखें तो सेवाओं और वस्तुओं के व्यापक विकल्प मिलने का संकेत भी होता है। और देखें तो हम घाटा की जगह अगर हम पूंजीगत वस्तुओं का आयात होता है तो इससे घरेलू निवेश में वृद्धि भी होती है। अगर आप देखो तो भारत के उच्च व्यापार घाटे के कारण क्या है, तो आयातित इनपुट पर अधिक निर्भरता। हम करते क्या है कि कच्चा तेल और फार्मास्यूटिकल के लिए हम आयात पर निर्भर हैं, तो उपभोक्ता के पैटर्न में भी जो है बदलाव आ रहा है। कई बार देखें तो लग्जरी गुड्स की डिमांड की बढ़ रही है, ठीक है। भारत की आर्थिक संरचना संबंधी फैक्टर देखें तो इसमें जो विनिर्माण सेक्टर है उसका बेहतर तरीके से विकास नहीं है, लॉजिस्टिक की हाई कॉस्ट है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमियां हैं। घरेलू नीति देखें तो अगर आप देखें तो इन्वर्टेड ड्यूटीज व्यवस्था है, वस्तुओं के निर्यात पर बार बार बैन लगता है, और अन्य तरीके देखें तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का बेहतर तरीके से हम लोग लाभ उठा नहीं पाते हैं, और विकसित देशों द्वारा जो है वो नॉन टैरिफ बैरियर्स जो है कहीं ना कहीं हमारी व्यापार को प्रभावित कर रहे हैं।
अब आता है नेक्स्ट वाला आर्टिकल, कृषि विस्तार प्रणाली जी एस थ्री के, जो ये टॉपिक आपका है, आप जी एस थ्री में पहला जो एग्रीकल्चर सेक्टर का, उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसमें बहुत सारे मेंस और प्रीलिम्स के कंटेंट भी मिलने वाले हैं, तो अच्छे से इस आर्टिकल को करते हैं। इसमें दिया है कि एग्रीकल्चर एक्सटेंशन सिस्टम, प्रधानमंत्री ने वाराणसी में जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है उसकी तीस हज़ार से ज़्यादा महिलाओं को कृषि सखी के रूप में सर्टिफिकेट दिए हैं। तो इम्पॉर्टेंट है, सबसे पहली बात कि यूपीपीसीएस के लिए यही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि प्रधानमंत्री ने किस जगह पे सेल्फ हेल्प ग्रुप की तीस हज़ार महिलाओं को कृषि सखी के रूप में प्रमाण पत्र दिया, तो वहाँ वाराणसी में दिया। ठीक है, किस चीज़ में? कृषि सखी के रूप में तीस हज़ार से अधिक जो है वो प्रमाण पत्र। सबसे बड़ी बात आती है कृषि सखी होता कौन है, ये क्या चीज़ें हैं, ठीक है, तो इनकी भूमिका क्या है। तो कृषि जो सखियाँ होती हैं वो अनुभवी महिला कृषक होती हैं और ज़मीनी स्तर पर कृषि कार्य में जो प्रशिक्षित पैरा एक्सटेंशन पेशेवर होती हैं। करती क्या है कि कृषि विस्तार प्रणाली जो है वो शिक्षा, प्रशिक्षण, सूचना के माध्यम से कृषि की जो पद्धतियाँ उसमें वैज्ञानिक अनुसंधान और नए ज्ञान के उपयोग की जो है उस उपयोग से किसानों और ग्रामीणों को जो है सहायता दे रही है। इनकी जो कृषि सखियों की भूमिका यह है कि जो नेचुरल खेती है उसकी विविध पहलुओं पर किसानों को स्थानीय स्तर पर मार्गदर्शन के लिए सभी जानकारियां देती हैं, कौशल और क्षमताओं के साथ किसानों का मित्र बनती हैं और साथ ही साथ देखें तो प्राकृतिक कृषि खेती और मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन जैसे नए सेक्टर में कैपेसिटी बिल्डिंग और कौशल निर्माण की काम ये करती हैं। कृषि सखी कन्वर्जेंस कार्यक्रम के एस सी पी यह मंत्रालय किसके अंतर्गत आता है? तो केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय और केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के बीच में एम यू के तहत इस तरह की पहल शुरू की गई थी, जिसका उद्देश्य था कि कृषि सखियों को पैरा एक्सटेंशन वर्कर के रूप में प्रशिक्षण और सर्टिफिकेट दे करके ग्रामीण महिलाओं को सशक्त बनाना है और ग्रामीण भारत में बदलाव लाना है। इस कार्यक्रम के तहत देखें तो पूरी तरह पे देखें चरणबद्ध तरीके से तो हम लोग प्राकृतिक खेती और मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन पे सत्तर हजार कृषि सखियों को यहाँ पे प्रशिक्षण दिया जाएगा। लखपति कार्यक्रम दीदी का हिस्सा। अब ध्यान देना है कि लखपति दीदी कार्यक्रम मैंने आपको पढ़ाया था इसमें pt365 में, जिसमें तीन करोड़ लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य रखा गया था। इसका उद्देश्य था कि ग्रामीण सेक्टर में महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण करना और वित्तीय स्वायत्तता को बढ़ा रखना है। कृषि सखी जो है इसी कार्यक्रम का एक भाग है। किसका? लखपति दीदी कार्यक्रम का कृषि सखी एक भाग है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन ये है, ठीक है, ध्यान देना। अच्छा, इसका क्रियान्वयन देखें तो पहले चरण में बारह राज्यों में शुरू किया गया है, जिसमें कि आपको ध्यान देना है यूपी है, ठीक है। इसके साथ ही अगर आप देखें तो गुजरात, तमिलनाडु, एमपी, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र, राजस्थान, उड़ीसा, झारखंड, आंध्र प्रदेश, मेघालय है। बिहार नहीं है, बिहार बीपीएससी में पूछेगा कि बिहार भी राज्य तो बिहार नहीं है, ठीक है, ध्यान देना। अब भारत में कृषि विस्तार प्रणाली क्या है? भारत में देखें तो वर्तमान में कृषि अनुसंधान और विकास प्रणाली पर जो है पब्लिक सेक्टर का ही जो प्रभुत्व है और इसका नेतृत्व कौन करता है? आईसीआर करता है, Indian Council of Agriculture Research, headquarter New Delhi, ठीक है। यूपीपीसीएस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये।
अब आता है कि इसके इसके अधिक जो नई पहलें की गई हैं वो कौन सी है? विस्तार पहल। ये सूचना आधारित, सूचना और तक, संचार आधारित जो है ये परस्पर क्रियान्वित जो है ये प्रौद्योगिकी सूचना विस्तार संबंधित पहल है, जो करती क्या है कि देश भर में ड्रोन प्रौद्योगिकी का प्रसार और उसके उपयोग को बढ़ावा देती है। साथ ही साथ देखें तो ये डेटा प्रबंधन में भी भागीदारी को बढ़ावा देती है। अगर इसके साथ देखें तो राष्ट्रीय कृषि विस्तार और प्रौद्योगिकी मिशन है, इसमें चार मिशन हैं, उप मिशन कौन कौन से? कृषि विस्तार पे उप मिशन, बीज रोपण पे उप मिशन, कृषि यंत्रीकरण पे उप मिशन और पौध संरक्षण और पौधा के क्वारंटाइन पे उप मिशन। इसी तरह से कृषि विज्ञान केंद्र भी है, ये आईसीआर की जो रीजनल रिसर्च की सेंटर्स हैं, जहाँ पे नवीन क्षेत्र किस्म की कृषि पद्धतियों की, मशीनरी की और जो विविध जलवायु क्षेत्र हैं कृषि के, उसमें जो किसानों द्वारा जो अपनाए जाने वाले जो तरीके होते हैं उस पर परीक्षण होता है, रिसर्च होता है। सार्वजनिक सेक्टर के जो अन्य भागीदार स्टेट जो कृषि विश्वविद्यालय हैं या फिर कृषि और किसान मंत्रालय द्वारा आईसीटी आधारित जो कृषि विस्तार उपाय हैं उनके तहत जो है ये भी कार्यक्रम चलाए जाते हैं, जैसे कि एम किसान, किसान कॉल सेंटर, ये भी जो है आईसीआर के द्वारा चलाए जा रहे हैं। निजी सेक्टर द्वारा जो प्रदान की जाने किसान विस्तृत सेवाएं, जैसे कि इसका अधिकतर सेवाएं इनपुट डीलर द्वारा होती हैं, जैसे कि बीज, उर्वरक और कृषि मशीनरी का जो विपणन करने वाले, जैसे कि जैसे कि इफको इफको हो गया, क्रिबको हो गया, ये क्या करती हैं कि किसानों की संगोष्ठी आयोजित करती हैं और सेमिनार करके जो है इन मृदा परीक्षण या फिर जो खाद वितरण या इनके बारे में जो कृषि संबंधित अन्य जागरूकता पहलों को जो है ये संचालित करती हैं। अब आता है कि कृषि विस्तार सेवाओं का महत्व क्या है, तो कृषि उपज को बढ़ावा देकर के कृषि आय में वृद्धि करना। दलवाई समिति की रिपोर्ट में यह बात पर जोर दी गई थी, इंपॉर्टेंट देना कि इसको आप मेंस में नोट कर सकते हो कि बड़ी संख्या में अगर आप देखो तो किसानों में प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के बारे में जानकारी है, लेकिन कौशल की कमी है। तो जो ये कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं ना, ये जो कार्यक्रम होंगे कौशल को ही इंक्रीज करते हैं, इन्हेंस करते हैं। बेहतर तकनीक प्रोत्साहन और संस्थागत संरचनाओं को अपनाने से मदद मिलेगी। भारत में देखें तो कृषि विस्तार प्रणाली के समक्ष बहुत सारी चुनौतियां हैं। तो पहला है इन्वेस्टमेंट की कमी। जीडीपी का केवल 0.7% ही जो है कृषि अनुसंधान और रिसर्च एंड जो इनोवेशन से इसमें कार्यक्रम पे व्यय करता है, और इसमें भी केवल देखें तो 0.7 में से सिर्फ टोटल 0.16% ही अपने फंड ही जो है वो विस्तार और प्रशिक्षण के लिए करता है। रीजनल जो डाइवर्सिटीज़ हैं वो तो काफ़ी अधिक है। अगर आप देखो तो पूर्वी राज्य है, देश के सबसे गरीब राज्य हैं, किसमें कृषि पर अधिक निर्भर भी हैं और कम प्रोडक्टिविटी भी है, और कृषि अनुसंधान और शिक्षा पर सबसे कम व्यय करने वाले भी स्टेट हैं। ये विषम आवंटन है। अगर आप देखो तो भारत में कृषि विस्तार और प्रशिक्षण संबंधी आवंटन देखें तो फसल उत्पादन की ओर अधिक झुका हुआ है, जबकि पशुधन सेक्टर भी इसमें आता है तो इसका उसका कोई जिक्र ही नहीं होता, अधिकतर लोग इसको जो इग्नोर ही कर देते हैं। या इसमें जो है अगर आप देखो तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की चीज़ें जो है वो काफ़ी कम है।
परिणाम आधारित तंत्र का अभाव है। अगर आप देखो तो सार्वजनिक विस्तार वितरण प्रणाली या जो टारगेटेड रिजल्ट बेस्ड ओरिएंटेड जो है वो कोई भी एक्टिविटीज़ जो है वो इसमें अगर इसका अभाव है, अगर आप देखो तो ये क्या कहें कि गतिविधि आधारित तंत्र में अधिक रूप में काम करते हैं, मतलब कि एक्टिविटीज़ पे फोकस होता है, परिणाम पे फोकस कम होता है कि टारगेटेड परिणाम कितना हो। टारगेटेड परिणाम जब तक नहीं होगा तब तक हम जो है उन लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर सकते जो हमारे प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करते हैं। तो ऐसे में आगे की राह क्या होनी चाहिए? तो जो बाजार संचालित प्रणाली, यानी कि हमें करना चाहिए कि पारंपरिक जो फूड सिक्योरिटी के नज़रिए से आगे बढ़ करके हमें बाजार आधारित विस्तार प्रणाली जो है उसको अपनाना चाहिए और उसी को प्रायोरिटी देने की आवश्यकता है। रिसर्च और विस्तार को आपस में जोड़ना चाहिए, विविधीकरण करना चाहिए। कृषि अनुसंधान और शिक्षा संबंधी जो बजट में है अगर आप देखो तो प्रोडक्शन के साथ पशुधन और डेयरी सेक्टर पे ध्यान देना चाहिए। इनोवेशन नेटवर्क को हमें जो है क्रियान्वित करना चाहिए। डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ इनोवेशन नेटवर्क को डिजाइन और को क्रियान्वयन करना चाहिए। ठीक है, तो इसके साथ अगर आप देखें तो यहाँ पे सार्वजनिक निजी किसान नीति भागीदारी, यहाँ पे देखो पाँच पी मॉडल है, पाँच P, P P P P P, ठीक है, मॉडल। इसके तहत सार्वजनिक सेक्टर के भागीदारों के साथ सहयोग करना है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। और केवीके दर्पण पोर्टल के माध्यम से केवीके की रैंकिंग भी जो है इसको हम ध्यान दे सकते हैं। ठीक है, कृषि ग्रामीण बाजार, यहाँ पे, यहाँ पे आप देखो तो एक निश्चित दिन पर लगने वाले जो कृषि ग्रामीण बाजार होते हैं, ग्रामीण बाजार होते हैं उसमें प्राथमिक कृषि बाजारों में परिवर्तन कर सकते हैं। यहाँ पे ई नेम से इसको जोड़ सकते हैं, ई नेम से। और साथ साथ देखें तो इनमें उपज, उपज का एकत्रीकरण करना, ग्रेडिंग करना, प्राइस का उसको खुद निर्धारण करना, किसानों की सौदेबाजी करना, इसे सशक्त, इसमें इसको सशक्त करने में यहाँ पे जो है सुविधा मिलेगी। साथ साथ अगर आप देखो तो ई नैम से जोड़ने से या फिर जो उन्हें उन्हें जो है ई मार्केट से जोड़ देने से होगा क्या कि बाजार का भी जो है, अगर आप प्राइमरी जो कृषि बाजार है उनका ई मार्केट को जोड़ने से हम जो पूरे देश में एक इंटीग्रेशन आएगा मार्केट का, और किसानों की जो बार्गेनिंग पावर है कहीं ना कहीं उसमें इंक्रीज होगी। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पे होती हैं। लास्ट आर्टिकल आपको जो है इसमें आज की क्लास में पढ़ाने वाला हूँ, टेक्निकल टेक्सटाइल्स, तकनीकी वस्त्र, सुर्खियों में क्यों रहा। राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन पे अधिकार प्राप्त जो कार्यक्रम समिति, उसने ग्रेट योजना पहल, इंपॉर्टेंट है आपको ग्रेट योजना पहल, इसके तहत सात स्टार्टअप के प्रस्तावों को मंजूरी दी है। ग्रेट पहल के बारे में जानना है, इसका नोडल मंत्रालय केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय है। उद्देश्य क्या है कि तकनीकी वस्त्र जो होता है, तकनीकी वस्त्र, इसमें युवा इन्वेटर्स और वैज्ञानिकों को जो है आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रोत्साहन देना है। अनुदान सहायता यानी ग्रांट, अनुदान मैंने बताया था ना कि जो कि आप जो पैसा उसको आपको वापस नहीं करना होता है, ग्रांट, इसमें आमतौर पर 18 महीने की अवधि के लिए 50 लाख रुपए की ग्रांट की सहायता की जाएगी। ठीक है, तो इसमें आपको ध्यान देना है research and entrepreneurship across the inspiring innovation in textile great पहल को राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन के घटक के रूप में, कंपोनेंट के रूप में रिसर्च और डेवलपमेंट और इनोवेशन के तौर पे शुरू किया गया है। तकनीकी वस्त्र होता क्या है कि ऐसे जो वस्त्र सामग्री या प्रोडक्ट जो, जो उसका उपयोग जो था उन या उनके सौंदर्य सजावटी बनावटों के आधार पर बजाय बल्कि, मतलब आप देखो उसमें सौंदर्य या उनका बजाव जो सजावटी जो विशेषताएं उनको छोड़ करके, बल्कि उनके टेक्निकल जो उनका परफॉर्मेंस है और फंक्शनल गुण है उसके आधार पे उसका जो है वर्गीकरण करते हैं। जैसे कि कई उसके उपयोग होते हैं। कृषि सेक्टर में तकनीकी वस्त्र का इस्तेमाल होता है। जैसे मान लो आप जो इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड छिड़क रहे हो तो वहाँ पे पहन सकते हो आप। सड़क बनाते समय, रेलवे ट्रैक बनाते समय, ठीक है, खेल कूद में जो बुलेट प्रूफ जैकेट होती हैं, अग्निरोधक जैकेट होती हैं, ठीक है, अधिक ऊंचाई पर पहने वाले जो कॉम्बैट गिरे होते हैं, या अंतरिक्ष अंतरिक्ष सेक्टर में जो जो आप वस्त्र पहनते हो वो क्या होते हैं, तकनीकी वस्त्र होते हैं। जैसे कि अगर आप मान लो कि कोई सड़क बना रहे हो, सड़क बनाने वाले जो पीच का इस्तेमाल करते हैं ना, ब्लैक वाली जो होती चीज़ें, वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे कुछ लोग बड़े बड़े जूते पहने होते हैं। वो जूते अगर आप पहन कर देखो तो सच में वो अलग जूते होते हैं। सियाचिन ग्लेशियर में जो सैनिक तैनात है उनके लिए अलग वस्त्र की जरूरत होगी, वो तकनीकी वस्त्र हैं, ठीक है। तो भारत में तकनीकी वस्त्रों का महत्व क्या है, प्रोडक्टिविटी में वृद्धि, यानी कि देखो तो जो एक रिपोर्ट है technical textile ecosystem of India, इसके रिपोर्ट के अनुसार बागवानी में तकनीकी वस्त्रों का अगर हम इस्तेमाल करें तो कृषि के प्रोडक्टिविटी में दो से पाँच गुना वृद्धि होती है। सरकारी पहलों में समन्वय, अब सिंगल यूज प्लास्टिक जो आपको मैंने इस पर तो मैंने आपको आर्टिकल भी लिखा था एक न्यूज़पेपर में और मैंने आपको शेयर भी किया था टेलीग्राम पे। इस पर देखो तो उसको सिंगल यूज प्लास्टिक को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने का लक्ष्य जो है वो पेकटेक नामक जो है टेक्सटाइल का प्रोडक्शन बनने का अवसर देता है। यहाँ पे एक टेक्सटाइल है जो है पेकटेक, वो उसका अब इससे सरकारी पहलों में समन्वय हो रहा है, मतलब कि जो गवर्नमेंट पॉलिसीज ला रही है वहाँ पे सरकारी पहल जो है एक तरह से है, और ये जो टेक्निकल वस्त्र हैं उसमें समन्वय कर रहे हैं। हाई डेवलपमेंट रेट है। तकनीकी वस्त्र बाजार देखें तो प्रतिवर्ष आठ से दस परसेंट की दर से वो वृद्धि कर रहा है। दुनिया में पाँचवां बड़ा सबसे बड़ा बाजार है। निर्यात कैपेसिटी देखें तो भारत का जो तकनीकी वस्त्रों का निर्यात मूल्य है वो अगर आप देखो तो two point eight five billion dollar हो चुका है, तो अट्ठाईस परसेंट की वृद्धि हुई है। और कम अवधि में विस्तार करने की कैपेसिटी है तो हाई वेतन वाले कार्यबल या रोजगार के अवसर सृजन करने में सक्षम भी है। तकनीकी वस्त्र के सेक्टर में जो वृद्धि को प्रेरित करने वाले फैक्टर कौन से हैं, तो देखें तो नए उपयोग से नए उपयोग वाले सेक्टर में मांग में होने वाली वृद्धि है, मानक और दिशा निर्देश है, कच्चे माल की उपलब्धता है, जलवायु परिवर्तन ग्लोबल वार्मिंग है, और मटेरियल साइंस में जो टेक जो प्रगति हो रही है और नए नए कोर्सेज लॉन्च हुए हैं, इससे जो है प्रगति हुई है। ये फैक्टर्स जो है वो क्या कर रहे हैं कि टेक्निकल वस्त्र में वृद्धि को फोर्स कर रहे हैं, प्रेरित कर रहे हैं। अब आता है कि भारत में तकनीकी वस्त्र के समक्ष कौन-कौन सी चुनौतियां हैं, तो मशीनरी पे आयात के लिए निर्भरता है। जो इस पे जो तकनीकी वस्त्र का निर्माण में जो मशीन इस्तेमाल होती है वो भारत में उपलब्ध नहीं होती है, आयात करना पड़ता है, तो ये दिक्कतें हैं। अपनाने में झिझक, अब होता क्या है कि जो अंतिम यूजर्स होते हैं ना, जो तक जो तकनीकी वस्त्र अपनाते हैं वो उनके लाभों के बारे में जानते नहीं हैं और नई टेक्नोलॉजी को अपनाने से झिझकते हैं।
मानकीकरण और संबंधित जो रेगुलेशंस है उसका अभाव है। कई सारे जो बेंचमार्क हैं वो अभी निर्धारित नहीं किए गए हैं, तो ये भी एक दिक्कत है। उद्यमशीलता की कमी है। अब तकनीकी वस्त्रों में उद्यमशीलता की संस्कृति या कौशल का प्रशिक्षण की जो नहीं होने से होता क्या है कि निवेश आकर्षित होता नहीं है और प्रोडक्शन की कैपेसिटी में बढ़ाने में भी इस सारी बाधाएँ यहाँ पे हो रही हैं। तकनीकी वस्त्रों के क्षेत्र में अगर देखें तो रिसर्च और डेवलपमेंट का नहीं होना एक बहुत बड़ी बाधा है। अगर आप देखो तो तकनीकी वस्त्र में जो हर समय होता क्या है कि बदलाव होती है, तेज़ी से प्रोसेसेस होती हैं और तेज़ी से जो इसमें डेवलपमेंट्स होते रहते हैं, तो इसके लिए इनोवेशन की आवश्यकता होती है। और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जब कमी है तो इनोवेशंस कैसे होगा, नवाचार को बढ़ावा तो यहाँ मिलता नहीं है, तो ये दिक्कतें हैं। सरकार ने इसके लिए कुछ कई सारी पहल भी की है। अगर आप देखो तो राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन शुरू किया गया। इसका लक्ष्य यही था कि भारत को तकनीकी वस्त्र के सेक्टर में वैश्विक रूप से एक अग्रणी देश के रूप में स्थापित करना। इसका अगर आप देखें तो ये पूछा जा सकता है कि इसका पूरा जो ए, आ, मतलब इसका समय काल अवधि कितनी है इसकी पूरे क्रियान्वयन की, तो 2020-21 से लेकर 23-24, 24 चल रहा है, तो ये पूछा जा सकता है, इसलिए इसको नोट करना। राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन, अब नोडल मंत्रालय जाहिर सी बात है वस्त्र मंत्रालय है। अब कपड़ा मंत्री कौन है आपको कमेंट करना है, ठीक है, जानना आपको जरूरी होने हो जाता है, ऐसे छोटी छोटी चीज़ें जानते रहो। सरकार चाहे तो इसके लिए पीएलआई स्कीम्स ला रही है। पीएलआई स्कीम्स यूपी बीपीएससी का सिक्सटी नाइन्थ का क्वेश्चन है, आपको देखना चाहिए, ठीक है। पीएम मित्र योजना, फिर इसके बाद है एकीकृत वस्त्र पार्क योजना, scheme for integrated textile park. फिर इसी का देखो तो क्वालिटी कंट्रोल रेगुलेशन भी सरकार ने लाई है, नए एचएसएन कोड लाई है, ठीक है। तकनीकी वस्त्रों के लिए मानक बनाया गया है, जो भारतीय मानक ब्यूरो है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स, इसने 500 से अधिक जो है इसके मानक तैयार किए हैं तकनीकी वस्त्रों के लिए। और तकनीकी वस्त्रों को कई सारे जो विभाग और मंत्रालय उसके लिए अनिवार्य रूप से चिन्हित किया गया है, जहाँ पे इसके उपयोग से कई लाभ हो सकते हैं और इसे लाभान्वित किया सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं और सरकार ये प्रयास कर भी रही है। अगर आप देखें तो राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन के लिए अगर आप राशि देख लें तो इसमें इनोवेशंस के, रिसर्च के, डेवलपमेंट के एक हज़ार करोड़ रुपये हैं, शिक्षा प्रशिक्षण कौशल के लिए 400 करोड़ रुपए, प्रचार प्रसार के लिए, मार्केटिंग के लिए जो है 50 करोड़ रुपए और निर्यात प्रोत्साहन के लिए 10 करोड़ रुपए, जो कि काफ़ी कम है निर्यात प्रोत्साहन के लिए, ठीक है। तो ऐसे में आगे की राह होनी क्या चाहिए, तो हमें जागरूकता को बढ़ाना है, सरकार को और इंडस्ट्री जगत को, लोगों को तकनीकी वस्त्रों के बारे में एक जो है ठोस बुनियादी फ्रेमवर्क बनाए जाने की आवश्यकता है। कौशल विकास पे हमें ध्यान देना चाहिए और शैक्षिक परिवेश को तैयार करना चाहिए। भारत के ब्रांडों को प्रमोट करने में मदद करनी चाहिए। पीपीपी मॉडल पे एक एक्सीलेंट सेंटर की स्थापना करके हम देखें तो डिजाइनिंग, जो उसका मार्केट का कॉन्टैक्ट है, कैपेसिटी बिल्डिंग है, जो जो आपका देखें परीक्षण केंद्र है, जो संधारणीय सामग्रियों पर रिसर्च है, नई नई टेक्नोलॉजियों को अपनाने की जो बात आती है उस पर हम लोग ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। तकनीकी वस्त्रों में जॉइंट उद्यम अपनाना चाहिए।
और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देकर के इंक्यूबेशन सेक्टर को बढ़ाना चाहिए, जिससे क्या होगा, स्टार्टअप्स को प्रोत्साहन मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है, ठीक है। तो हमने इस आर्टिकल को देख लिया। अब दो आर्टिकल और बचे हुए हैं, कल की क्लास में जो है उन दो आर्टिकल्स को कंप्लीट करा देंगे और उसके साथ ही जो है छोटे-छोटे जो छोटे आर्टिकल्स हैं उन लोगों को उसको भी हम लोग कंप्लीट करेंगे और इस तरह से इकोनॉमिक्स का जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग जुलाई मंथ के इकोनॉमिक्स वाले सेक्शंस को कंप्लीट करेंगे परसों की क्लासेस में, ठीक है। इस तरह से रेगुलरली 20 तारीख तक मैं दोनों मंथ की मैगजीन यानी कि आपका मई और जून दोनों में, अरे, जून और जुलाई, सॉरी जून और जुलाई दोनों में कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। सपोर्ट बनाए रखें और शेयर भी करिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।